CA Foundation ना अब उतना इजी नहीं रहा जितना पहले हुआ करता था, और ये बात मैं आपको प्रूव कर दूंगा अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं तो। मैं आपको बता दूं, myself Mohit Patidar, a chartered accountant by profession, और मैंने CA Foundation, CA Inter, CA final by hard work and God's grace एक बार में क्रैक किया। और अगर आपने इस वीडियो की सारी बातें शिद्दत से मानी और उसको फॉलो किया ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप भी CA Foundation, CA Inter या फिर इनफैक्ट cafinal भी एक बार में क्रैक कर लेंगे। बट अब बातें वो नहीं रही दोस्त, पहले सीपीटी हुआ करता था और अब इसका नाम ही अपने आप में बड़ा हो चुका है CA Foundation, और सिलेबस भी चेंज हो चुका है, तो इसमें मेहनत आपको 5 टाइम्स करनी पड़ेगी। जब मैंने सीपीटी दिया था, जब 4 subject होते थे सेम टू सेम जो अभी होते हैं, that is accounts, law, maths और इकोनॉमिक्स, बट वो केवल 50-50 मार्क्स से होते थे। हाँ, अकाउंट 60 मार्क्स का होता था और law 40 मार्क्स का होता था, बट इजी था पास करना, बिकॉज सारे जो पेपर्स होते थे वो एमसीक्यू बेस्ड होते थे, तो बच्चा अगर 1-2 महीने भी ठीक से पढ़ाई करे ना, क्लास वगैरह जाए ना, तो क्लियर कर लेता था। बिकॉज मैंने भी class 12th के बाद जब सीपीटी दिया था तो केवल 2 महीने में मेरा क्रैक हो गया था और आसानी से मुझे ऐसा लगता था चुन्नू मुन्नू से पेपर है, हो गया करके। लेकिन अब CA Foundation में इंस्टीट्यूट एक्सपेक्ट करती है आपसे कि आप पेपर, चाहे फिर वो law का हो या फिर अकाउंट्स का हो, उसका प्रेजेंटेशन, उसका वे ऑफ राइटिंग और आपका conceptual understanding CA Inter, cafinal level तक का हो। इसीलिए आपने देखा होगा अभी CA Foundation में भी कुछ-कुछ STUDENTS को एक ATTEMPT, दो ATTEMPT लग जाते हैं। तो आपको ये सोचना है कि ये CA Foundation बच्चों वाला गेम नहीं रहा। अब इसमें इंस्टीट्यूट चाहती है कि आप class 12th के बाद ही प्रोफेशनल लेवल के अंडरस्टैंडिंग लेकर अपने आंसर्स ड्राफ्ट करना सीख जाएं। जैसे मैं आपको बताऊं, अकाउंट्स में ही जैसे आपने पहले क्या करते थे, जैसे जनरल एंट्री का अगर आपने फॉर्मेट नहीं भी बनाया तो चलेगा, जनरल एंट्री में नीचे नरेशन होता है, नहीं भी लिखा class 12th में तो आपको नंबर अच्छे मिल गए होंगे, या फिर लेजर्स का सही प्रेजेंटेशन नहीं किया तो भी मिल जाते थे। आप class 12th में अगर थ्योरी याद करके नहीं गए तो भी चलता था। बट अब CA Foundation में आपको ये सारी चीजें शिद्दत से फॉलो करनी पड़ती है और अच्छे मार्क्स लाने पड़ते हैं। बिकॉज पॉइंट ये है ना, अब जैसे 100 मार्क्स ईच का हर subject हो गया है, that is accounts 100 marks, law 100 marks, maths 100 marks, भाई इकोनॉमिक्स 100 मार्क्स, तो टोटल 400 मार्क्स। और अब इस 400 में से हमको मिनिमम 200 नंबर लाने पड़ते हैं। और पॉइंट ये है ना कि 400 में से 200 नंबर लिया है, ये तो बात अलग हुई, लेकिन अब हर subject में, चाहे फिर वो अकाउंट्स हो, इकोनॉमिक्स हो, मैथ्स हो या फिर आपका law क्यों ना हो, उसमें भी आपको इंडिविजुअली मिनिमम 40 नंबर लाने पड़ते हैं। और यही प्रॉब्लम आ जाती है STUDENTS को। वो अकाउंट्स में तो 70-80 नंबर ले आते हैं, इकोनॉमिक्स में भी जो कि एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम है उसमें भी अच्छे नंबर ले आते हैं, लेकिन बहुत सारे STUDENTS जो हमारे Mentorship वगैरह बैच में भी आते हैं वो law में बहुत बार पिछले ATTEMPT में फेल हुआ होते हैं। जैसे law में उनको 25 नंबर ही आया, मैथ्स में, अ, 30 40 35 नंबर पर अटक गए, जिसके कारण उनका जो एग्रीगेट होता है ना 400 मार्क्स का, वो नहीं बन पाता। तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि अभी मेरे को हर subject के लिए अलग प्लानिंग तैयार करनी पड़ेगी। अगर मैं अकाउंट्स की बात करूं तो आप ये समझिए कि जो कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग में आपको प्रॉब्लम है उसको आपको रेक्टिफाई करना पड़ेगा, चाहे फिर उसके लिए क्लास लगे, सेल्फ स्टडी करने, लेकिन आपको कॉन्सेप्चुअल ग्रिप लेकर सारा प्रेजेंटेशन जैसा इंस्टीट्यूट चाहती है अपने सजेस्टेड आंसर्स में वैसा आपको लाना पड़ेगा। Law में आपको जो प्रेजेंटेशन है वो जो बिजनेस STUDIES पढ़ा था ना अपन ने, उस की बात यहां पर नहीं होगी। आपको देखना पड़ेगा कि सबसे पहले मैंने इंट्रो कैसा लिखा हुआ है आंसर का, मैंने प्रोविजंस कैसे ड्राफ्ट करके लिखा हुआ है, कंक्लूजन मैंने कैसा लिखा हुआ है, बिकॉज स्टेप वाइज मार्किंग तो होती है, बट अपने आप में वो आंसर ड्राफ्ट करना काबिले तारीफ होती है। मैथ्स में कुछ कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जो हमने class 10th तक तो थोड़े बहुत पढ़े होते हैं, लेकिन कुछ कुछ टॉपिक्स ऐसे हो जाते हैं जो हमने आज तक, आज तक नहीं पढ़े। पर डरने की बात नहीं है, अगर आपका नॉन मैथ्स है, आपने मैथ्स नहीं लिया था class 10th के बाद, फिर भी आप क्लियर कर सकते हैं। बिकॉज मैं आपको बता दूं मेरा भी मैथ्स नहीं था और देखिए ना, मैंने CA foundation, CA inter, cafinal एक बार में ही क्रैक किया। इकोनॉमिक्स आपका class 12th वाला ही है, ज्यादा डरने वाली बात नहीं है, लेकिन इकोनॉमिक्स और अकाउंट्स में अच्छी ग्रिप लाई तो ये जो आपका एग्रीगेट वाला प्रॉब्लम है ना, 200 नंबर वाला, वो तो काफी हद तक सॉल्व हो जाएगा। बट आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि law और मैथ्स में आपको मिनिमम 40 नंबर तो लाना ही है। होप आपने ये सारी बातें अपनी कॉपी में लिख ली हो, अगर नहीं लिखी है तो वापस वीडियो की शुरुआत में जाना, सारी चीजें लिख लेना, बिकॉज ये सारी जो मैंने आपको बातें बताई ना, बहुत एक्सपीरियंस से बताई है। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरी जो पुरानी वाली वीडियो है CA Foundation कैसे क्रैक करें फर्स्ट ATTEMPT में, उसके लगभग अभी 1 मिलियन के व्यूज पार पहुंचने वाले हैं। बट द पॉइंट इज, ये सारे टिप्स उन लोगों ने तो फॉलो करे जिनको एक बार में पास होना था। अब आप डिसाइड करो, अगर आप पहली बार CA Foundation दे रहे हैं या फिर आपको कुछ अटेम्प्ट्स लग चुके हैं, तो ये सारे पॉइंट्स आपने फॉलो किए थे या नहीं किए थे। और एक बात और, जो स्टडी मैट आता है ना आपका इंस्टीट्यूट की तरफ से या फिर आरटीपी एमटीपी आता है ना, भाई वो अपना माई बाप है, उसको मत निग्लेक्ट करना। इधर उधर से टेलीग्राम ग्रुप से नोट्स डाउनलोड कर लेना, चिट कोड्स बना लेना, शॉर्टकट्स अपनाना, वो class 12th 10th तक तो बहुत चला दोस्त, लेकिन अब ये CA JOURNEY है, प्रोफेशनल JOURNEY है, आपको भी प्रोफेशनल बनना पड़ेगा। और यही प्रॉब्लम हम हमारे लाइफ लॉन्ग लर्नर्स की Mentorship Test Series प्रोग्राम में भी सॉल्व करते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप टाइम के साथ उससे जुड़ सकते हैं और हम आपकी उसमें मदद जरूर करेंगे। और कमेंट सेक्शन में जो भी आपकी डाउट्स हैं, जो भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो, ये चैनल आपका अपना है, आप कमेंट सेक्शन में जाओ और विस्तार में अपनी प्रॉब्लम को लिखो ताकि मुझे आइडिया मिले एक नई वीडियो आप तक पहुंचाने का। होप आपको इस वीडियो से बहुत सारी अच्छी इंफॉर्मेशन मिली होगी। Do subscribe this channel because ये आपकी JOURNEY बहुत हद तक आसान कर देगा। और ऐसे ही खुश रहो, पढ़ाई करो और याद रखो कि हमको CA क्यों बनना है, बिकॉज पॉइंट इज बार बार शायद इंस्टीट्यूट आपको चुनौती दे, आपसे पूछे कि भाई तुझे CA क्यों बनना था, और उसका आंसर आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए, तभी जाके आप अप्स एंड डाउन से लड़ते रहोगे और एट द एंड अपने नाम के आगे CA जरूर लगा दोगे। एक बार कमेंट सेक्शन में अपने नाम के आगे CA लगा दो और बाद में जब CA बन जाओ तो उसको चेक करने जरूर आना। Bye bye, take care, see you in the next video.